Welcome back to my YouTube channel guys. आज मैं आप लोगों के लिए Oxford basic English grammar exercise 31 solve करूंगा। कहता है निम्नलिखित शब्दों के फेमिनिन फॉर्म्स लिखें। अब जो पहला नाउन है वो क्या है, बॉय। अब बॉय क्या है, मस्कुलिन फॉर्म में है, ठीक है, Masculine Gender है, तो इसका फेमिनिन फॉर्म क्या होगा मैं बताता हूँ। बॉय का गर्ल हो जाएगा, ठीक है। अब क्या है, मेन, तो मेन का क्या हो जाएगा, ओमेन हो जाएगा। फिर है किंग, किंग का फेमिनिन फॉर्म क्या हो जाएगा, क्वीन हो जाएगा। अब है सन, तो सन का फेमिनिन फॉर्म क्या हो जाएगा, डॉटर हो जाएगा। अब है हॉर्स, तो हॉर्स का फेमिनिन फॉर्म होता है मेयर। अब है डॉग, डॉग का फेमिनिन फॉर्म होता है बिच। बुल का फेमिनिन फॉर्म हो जाएगा काउ। अब है ब्रदर, ब्रदर का फेमिनिन फॉर्म हो जाएगा सिस्टर। अब क्या है गॉड, तो गॉड का फेमिनिन फॉर्म गॉडेस हो जाता है, ठीक है। अब क्या है पोएट, तो पोएट का जो फेमिनिन फॉर्म होगा इसमें ई डबल एस जोड़कर इसका फेमिनिन हो जाता है, पोएटेस हो जाएगा, ठीक है, P O E T E double S, ठीक है। अब क्या है लायन, तो लायन का फेमिनिन फॉर्म क्या हो जाएगा, लाइनेस हो जाएगा, ठीक है। इसमें भी ई डबल एस जोड़कर इसका फेमिनिन फॉर्म बना दिया जाता है। अब देखो एक्टर और टाइगर, इन दोनों का जो फेमिनिन फॉर्म होगा वो थोड़ा डिफरेंट होगा। यहाँ पर क्या होगा, ये जो ओ है, ठीक है, इसको हटा देंगे, तब क्या बचेगा, ए सी टी आर, ठीक है। तो पहले लिखते हैं ए सी टी आर, अब इसमें ई डबल एस जोड़ देंगे, एक्ट्रेस, ठीक है। एक्टर का फेमिनिन फॉर्म क्या हो गया, एक्ट्रेस हो गया। यहाँ पर वोवेल को हटाकर, ठीक है, और ई डबल एस जोड़ दिया जाता है। अब क्या है टाइगर, यहाँ पर भी सेम थिंग होगा, यहाँ पर जो ई है इसको हटा देंगे, अब क्या बचेगा, टी आई जी आर, ठीक है, तो टी आई जी आर, अब इसमें ई डबल एस जोड़ देंगे, टाइग्रेस हो गया, ठीक है। टाइगर का फेमिनिन फॉर्म क्या हो गया, टाइग्रेस हो गया। यहाँ से ई हट गया, वोवेल है, ठीक है, और इसमें ई डबल एस को जोड़कर इसका फेमिनिन बना दिया जाता है। अब है मास्टर, इसका फेमिनिन फॉर्म क्या हो जाएगा, मिस्ट्रेस हो जाएगा, ठीक है। अब क्या है ग्रैंड फादर, तो देखो ग्रैंड फादर का फेमिनिन फॉर्म क्या हो जाएगा, ग्रैंड मदर हो जाएगा, फादर के स्थान पर मदर आ जाएगा, ठीक है।
अब क्या है, ही गोट, ही गोट का फेमिनिन फॉर्म क्या हो जाएगा, सी गोट हो जाएगा, ठीक है, सी गोट।